तो हाँ भाई, तो सबसे बड़ा सवाल ये कि कौन से पेन से लिखा जाए। तो ये सबसे बड़ा सवाल अभी रवि सर ने बोला सर इस पेन से लिखना चाहिए, तो भैया रवि सर बोल रहे हैं जेल पेन से लिखते हैं। अब मुद्दा ये है कि बच्चा ये जानना चाहता है, आप भी ये जानना चाहते हो कि कौन सा पेन से लिखना चाहिए सो that कि हमारा राइटिंग फास्ट हो और पेन इतना स्मूथ होना चाहिए कि पेन की वजह से दिक्कत ना हो। बाकी तो ऐसे ही बहुत सारी दिक्कतें पड़ी है, पेपर नहीं आ रहा है समझ, आंसर नहीं लिख रहा है, आंसर समझ ही नहीं आ रहा है। भाई अगर आंसर आए तो फिर पेन उनका टेंशन नहीं, आंसर भी नहीं आता, वो भी दिक्कत हो जाती है बेचारे बच्चों के साथ। तो आज के इस सेशन में यही डील करने वाले हैं कि भाई पेन कौन सा इस्तेमाल करना चाहिए, और लॉजिक के साथ बताऊंगा, एक एक पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट होगा और लास्ट तक मैं आपको बता रहा हूं, लास्ट तक हर एक इंपॉर्टेंट, एक एक पीस ऑफ इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है, तो एक भी सेकंड मत छोड़ना, सच बता रहे हैं। और आपको आज इस सेशन के बाद फील होगा कि यार हर्ष सर ना ये वाला इंफॉर्मेशन भी क्या चोखा माल दिया, सच बता रहे हैं। एक्चुअली क्यों बोल रहा हूं मैं, मैंने तुमको इंग्लिश वाले दिन ही बताया था कि जो चीज में मेरे को बहुत ज्यादा पता नहीं होता ना, उसमें मैं फुल रिसर्च करके आता हूं। तो एक्चुअली आज के पहले मैंने कभी ऐसा सेशन लिया ही नहीं है, कभी जिंदगी में सोचा भी नहीं था कि ऐसा लेना पड़ेगा। बट ये सेशन ले रहा हूं क्योंकि तुम लोगों का डिमांड था। जैसे तुम हमेशा, मैंने तुमको बोला है कि भाई तुमको जिस भी चीज की जरूरत रहती है नीचे कमेंट बॉक्स में डाल दिया करो। बच्चों ने कमेंट बॉक्स में डाल दिया था और उस पर सपोर्ट भी आ गया था कि sir which pen to use हमको चाहिए, तो हमको बनाना पड़ा। अब क्या करते हैं, तो हमने लेकिन बनाया है, लेकिन फुल रिसर्च करके। तो एक एक पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट होगा। जल्दी से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, इस पे माइंड मैप मिल जाएगा फ्री में, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मिलेंगे, फॉर्मूला चीट शीट मिलेगा और इस सेशन का पीडीएफ भी मिल जाएगा। हर चीज बहुत बढ़िया बढ़िया कंटेंट मिलेगा, ठीक है। चलो भाई शुरू करते हैं। पहला, want to write fast in exams? सारे लोग चैट बॉक्स में चाहिए yo we want to write fast in exams. जल्दी सारे लोग एग्जाम में फास्ट लिखना चाहते हो, इसी चतुर की तरह, बच्चे की तरह। दूसरा, want to finish your paper first in the exam, like in the entire examination hall before time करना चाहते हो? सर तीन घंटे का पेपर दो ही घंटे में खत्म हो जाना चाहिए। Yo in the chat box जल्दी। चलो बहुत बढ़िया, सारे लिखना चाहते हैं कि हाँ भाई एग्जामिनेशन टाइम के पहले खत्म हो जाए। तीसरा, तो बस पेन अच्छा सा चुनते हैं। चलिए आ जाइए, देखते हैं कौन सा पेन चुनना है अपने को जिससे अपन इस उद्देश्य को प्राप्त कर सकें कि भैया हम एग्जामिनेशन समय से पहले खत्म कर लें और बढ़िया एग्जामिनेशन जाए। तो सबसे पहला नंबर, अच्छा तुमको क्या लगता है सबसे पहले नंबर पे कौन सा पेन बताने वाला हूं मैं? सबसे पहला नंबर पे कौन सा बताऊंगा? एनी गेसेस? चलो देखते हैं कौन सा बच्चा कौन से पेन को लाइक कर रहा है। एक नाम आ रहा है एक्सो हॉसर्स, अच्छा, दूसरा है सेलो ग्रिपर, फिर लिंक ग्लाइसर, अच्छा सेलो, अच्छा पेंटोनिक, अच्छा Luxor Pilot, Nataraj, Bright, Trimax, Brain, Butterflow, Fountain, Pentonic, Trimax, दो रुपए वाला pen, Golden, seven V seven Pilot, Butterflow, Trimax, Carbonic, Doms, Exo. चलिए ठीक है, देखते हैं, अब हम देख लेते हैं।
भैया देखो कौन सा पेन, पेन बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए अच्छा होता है, तो बॉल पॉइंट पेन हमेशा बेटर होता है compare to gel point pen. तो आप लोग जो बता रहे हैं ना वी सेवन, लक्सर, ये सारे बॉल पॉइंट पेन नहीं है, they are not ball point. तो बॉल पेन्स आर बेटर क्योंकि ये स्पीडी राइटिंग देते हैं and at the same time इनका इंक ड्राई होने में टाइम नहीं लगता। अब मान लो तुम बॉल पॉइंट पे जैसे लक्सर से अगर लिखते हो, मान लो लक्सर से लिखते हो या कोई भी ऐसा जेल पेन से लिखते हो, तो जैसे ही इसका इंक आया पांच सेकंड छोड़ दोगे तो सूख जाएगा। लेकिन अगर मान लो तुमने लिखा और तेजी से, कई बार ऐसा ऐसे ऐसे ऐसे, ऐसे फिर इधर आके ऐसा हो गया, अब जैसे ही ऐसा हुआ ना तो वो थोड़ा सा स्मज कर जाता है, तो स्मज कर जाता है, मामला खराब हो जाएगा। So never ever use, specially for board examination, a gel point pen. पहला कारण। दूसरा, ये दूसरा वाला कारण मैंने एक्सपीरियंस किया है, तो आई स्टिल रिमेंबर, हमारे स्कूल में तो क्या मैडम लोग होती हैं थोड़ा ज़्यादा, तो मैडम लोग तो समझ ही रहे हो, एक हमारी मैडम थी, नाम नहीं बताऊंगा नहीं तो वो अभी भी पढ़ाती होंगी डीएवी में। तो वो स्कूल में बस में क्या करती थी ना, जैसे ही वो मतलब हमेशा स्कूल बस से ही आती जाती थी, तो बस में ए, चुपचाप सब साइलेंट ऐसा करके मस्त सोते रहती थी। तो एग्जामिनेशन हम लोग का हुआ और एग्जामिनेशन लेकर उनको कॉपी दे दिया गया था ऐसा चेक करने के लिए, तो एग्जामिनेशन को कॉपी लेके जा रही थी, तो वो इतना मतलब सोने में मशगूल हो जाती थी, अब कॉपी कौन पकड़ेगा, तो वो साइड में रख दी थी। और भाई बस में हमारे टाइम पे वो इतने अभी के टाइम के सोफिस्टिकेटेड बस नहीं होता था, बड़ा वाला बस था, तो उसके अंदर ना वो जो ड्राइवर और खलासी होता था ना, उसने एक बाल्टी रख रखी थी, क्योंकि उस बाल्टी में पानी होता था, बस कभी गर्म हो जाता था यही पानी डालते थे, और इसी के बाजू में एक सीट लगी हुई थी। अब मैडम ने क्या किया कि सोने के लिए सीट पे कोई बैठता नहीं था, एकदम इंजन के बाजू वाला सीट था, गर्म रहता था, तो यहां मैडम ने कॉपी टिका दिया और मस्त सोने लगे, सो गई। अब भाई बस तो हिलेगा ही भाई, चलेगा तो हिलते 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 रेंगते रेंगते ये अंदर घुस गया, मार लिया इसने एक छलांग। अब जैसे ही छलांग मारा, उधर से खलासी लाया, madam madam copy copy copy. अब मैडम है, है क्या हुआ क्या हुआ करके उठी, खलासी ने कॉपी निकाला, तब तक तो हो गया कांड जो होना था। अब हुआ यूं कि कांड हो गया <clears throat> और भैया पानी पानी में भींग गया कॉपी। अब क्या करें? तो हम लोग को क्या लगा, हम लोगों को ये लगा कि भाई इन बच्चों की किस्मत है, क्योंकि वो सोशल वाली मैडम थी, इन बच्चों की क्या किस्मत है। ये दूसरे सेक्शन वाले थे, सेक्शन बी वाले, हम लोग सेक्शन ए वाले थे। तो हमने सोचा क्या किस्मत है बॉस, मैडम का पानी में धुल गया, अब सबको नंबर मिल जाएंगे फ्री के, क्योंकि मैडम की गलती है। तो हम हम लोग सोचे, हम लोग बोले बी सेक्शन वालों को, यार तुम्हारा ना कॉपी गिर गया था पानी में, तो तुमको तो नंबर मिल जाएगा। और खासकर जो लोग जेल पेन से, तो भाई हमारे टाइम पे दसवीं में जेल पेन का बड़ा ट्रेंड था उस वक्त, एकदम रिसेंट रिसेंट नया नया आया भी था, तो जेल पेन से सारे लोग लिखते थे, तो जेल पेन तो फैल जाता है। अब सुनो मैडम ने क्या किया, मैडम कोई क्लास में, तुम सारे बच्चे नालायक हो, जेल पेन से कौन लिखने बोलता है।
उन लोगों ने सोचा ये क्या हो गया, उनको तो पहले से ही पूरा माजरा पता था। एंड then she said, तुम सारे बच्चों की वजह से, तुम सारे बच्चों का कॉपी पता नहीं कैसे लिखते हो, तुम लोग सारे लोग पानी गिरा दिए थे अपने कॉपी पे, और इसीलिए तुम लोग का इंक फैल गया है, मैंने सबका नंबर काट लिया है। एंड then बच्चे लाइक, है ये क्या धोखा है हमारे साथ। अब कोई बोल भी ना सके, मैडम को कौन बोले, सामने से चैलेंज करेगी, मैडम आप सोते रहते हो दिन भर इसलिए आपका कॉपी नीचे गिर गया बस के अंदर। अब कोई बोल भी नहीं पा रहा, और उनके नंबर काट लिए मैडम ने। सच बता रहा हूं मैं, ये एकदम रियल घटना मेरे साथ हुई, मतलब मेरे ब-, दोस्तों के साथ हुई, मेरे स्कूल में, सच बता रहे हैं, डीएवी की घटना है। तो बेटा उस दिन मेरे को समझ में आया, गलती चाहे टीचर की हो चाहे जिसकी हो, तुम बेटा बॉल पेन से ही लिखो उस दिन। और उस दिन मैंने भी एक कसम ठान ली कि ना बेटा जेल पेन से नहीं लिखना है, क्योंकि अगर उनकी भी गलती हुई ना, डाल देंगे वो हमारे पास, हमारे ऊपर। तो इसीलिए कृपया करके जेल पेन से ना लिखिएगा, ठीक है। चलो अब आगे बात बढ़ते हैं, लेकिन आगे बढ़ूंगा नहीं, वीडियो लाइक नहीं करना, छोड़ो सेशन बंद कर दो, हो गया, अब पेन उन बताने की जरूरत ही नहीं है, सेशन बंद करो। ये, ये वीडियो नहीं लाइक करते ना लाइक सब, मैं काहे के लिए इतना सेशन ले रहा हूँ। नहीं बंद करो, बंद करो रवि सर, सेशन बंद करो, मजाक मत करो, मैं लूंगा ही नहीं, चाहे जो कर लो, कसम खिला लो, मैं लूंगा ही नहीं, सेशन ही नहीं लेना मेरे को। मतलब नालायक से वीडियो नहीं लाइक किया भाई, आराम से बैठ के हैं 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 करके हंस रहे हैं, लेकिन वीडियो नहीं लाइक कर रहे हैं। जल्दी वीडियो लाइक करो सारे के सारे। 500 बैठे हुए हैं, 500 चाहिए मेरे को पहले अभी मिनिमम, उसके आगे तो म-, गाड़ी बढ़ेगी नहीं। लाइक कर दिया, 500 500 500 500 500 500 500 500 500 500, जल्दी। हाँ लिखो फेंको, हाँ बेटा लिख के कॉपी फेंक देना, ठीक है, लिखो फेंको। चलिए पहला, सारे लोग कर दिए लाइक, हो गया, बढ़े आगे के भी बढ़ जाएं। रवि सर बोल रहे हैं, बहुत पता नहीं इतना दयालु आदमी का है ये लड़का, नहीं तो अभी हम, अभी हम तो टटा देते तुमको। चलो पहला Cello Butterflow, सच बता रहे हैं, बहुत ही बढ़िया सा पेन है, नाम जैसा है इसका बटरफ्लो, बनाया भी इसको एकदम बटर की तरह गया है। एक्चुअली बहुत स्मूथ होता है, एक्चुअली बहुत स्मूथ होता है। तो this is, इसीलिए मेरा फर्स्ट प्रेफरेंस है कि ये स्मूथ काफी होता है, मैंने भी इससे काफी लिखा है। सबसे अच्छी बात, पहला तो स्मूथ होता है, राइटिंग एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है। दूसरा पॉइंट फाइव एम एम का ग्रिप नहीं है। तो एक्चुअली क्या होता है ना, पॉइंट फाइव, अभी के डेट में मैक्सिमम जो पेन निकल रहे हैं वो पॉइंट फाइव एम एम वाले निब होते हैं, उस पर point five M M is actually very thin, और उसकी वजह से जब आप लिखते हो ना तो जितना पॉइंटेड और शार्प होगा ना वो पेपर में उतना ज्यादा पियर्स होगा, और पियर्स होगा ना तो आपका मूवमेंट स्मूथ नहीं होगा, समझ रहे हो। अब जैसे मान लो मेरे पेन का जितना जैसा मूवमेंट है, मेरे हाथ का और ज्यादा स्मूथ है, है ना, क्योंकि हाथ का सरफेस एरिया बढ़ गया। तो इसका पॉइंट सेवन एम एम का ग्रिप, अ, निब है, इसीलिए स्मूथनेस ज्यादा हो जाती है। और तीसरा, इसमें वो, अ, मतलब ग्रिप रिप लगाया हुआ है, इधर रबर उबर वाला ग्रिप लगा के रखते हैं तो वो भी ठीक है। बस एक ड्रॉबैक है, क्या, कोई भी पेन को, ये इसके साथ क्या हर के साथ है, कोई भी पेन को नया खरीद के तुरंत एग्जामिनेशन में मत ले जाइएगा।
क्योंकि होता क्या है, जब ये पेन नए नए होते हैं ना तो इनके निब पे आपने देखा होगा ऐसा टाइप से एक प्लास्टिक लगा रहता है। वो प्लास्टिक इसलिए लगाते हैं ताकि निब खराब ना हो जाए। तो जब आप वो प्लास्टिक निकालते हैं ना तो थोड़ा सा प्लास्टिक का अवशेष थोड़ा बहुत वो लगा रह जाता है। जब आप बहुत टाइम तक इसको लिखते हैं, थोड़ा यूज करते हैं, तब जाके ये फ्री होता है। तो इसीलिए कृपया करके कोई भी नया पेन एग्जामिनेशन में ना ले जाए, उसको पहले इस्तेमाल कर लें, ठीक है, पहली चीज। अब आगे बढ़ते हैं भाई, तो बटरफ्लो बता दिया। दूसरा सबसे बेहतरीन फ्लेयर, फ्लेयर राइटोमीटर। कितने लोगों का ये फेवरेट है भाई? मेरे टाइम पे ना आई स्टिल रिमेंबर एक पंजाबी अंकल आते थे टीवी पे और वो इसका ऐड करते थे, ओ भाई ये है मीटर वाला पेन, मीटर वाला पेन नहीं रुकता है, मीटर वाला पेन। और हम लोग को लगता, पता मेरे को ऐसा लगता था अभी इस पेन के अंदर वो लोग मीटर लगाए कैसे होंगे बे। आई यूज टू थिंक भाई, मेरे को लगता क्या कर दिया भाई, क्या टेक्नोलॉजी लगा दी। बाद में देखा ले रिफिल खत्म होगा तो वहां पे हजार हजार मीटर लिखे हैं नालायक सब। भाई मार्केटिंग का तरीका था इनका। ओहो, बड़ा काफी अच्छा पेन है, बहुत स्मूथ लिखता है। अब ये पेन और वो पेन पिछले वाले में कौन सा चुनना चाहिए? तो देखो ये कंपैरेटिवली थोड़ा सा पतला है और ये कंपैरेटिवली थोड़ा सा मोटा है, ठीक है, ये बात का ध्यान रखिएगा। अब किसको कौन सा चुनना चाहिए? तो कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी उंगलियां मोटी होती हैं, ठीक है, तो उनकी उंगलियां मोटी होती है ना, तो वो अगर बहुत छोटा सा आइटम पकड़ेंगे ना तो उनकी उंगली में कहीं गुम जाता है, उनको समझ ही नहीं आता क्या हुआ। तो जिन बच्चों का थोड़ा सा मतलब चम चबी शरीर है या थोड़ा सा हाथ उंगली मोटा है, they should go for this pen. ये थोड़ा मोटा होता है तो हाथ में होल्ड अच्छा आता है, और नहीं तो जैसे अब मेरे को पतला पेन पसंद था तो I I always use to go with this pen, ठीक है। ये ये हाँ मतलब थोड़ा फ्लफी, मतलब रियलिटी है तो है, एक्सेप्ट कर लो, क्या कर सकते हैं, ठीक है, तो वो इसके साथ जा सकते हैं। अब इसमें लेकिन एक मेजर ड्रॉबैक है, वो क्या है सुन लो, और ये मेजर ड्रॉबैक जानना जरूरी है। इस पेन के साथ, ये मेरे को पता नहीं था, इनफैक्ट ये मेरे को भी एग्जाम में पता चला था, ये पेन के साथ एक बुराई है, ये पेन बहुत नाजुक बना है। नाजुक बना है मतलब क्या, इसको एक बार गिरा दोगे ना, और अगर खासकर निब के आसपास से गिरा है तो इसका निब यूं टूट जाता है। और बुरी चीज ये है और भी ज्यादा कि पता नहीं चलता कि निब टूटा। मतलब जैसे मान लो गिर गया, निब से गिरा या फिर ऐसे गिरा, दोनों ही केस में निब टूट जाता है, यू डोंट गेट इट. और जब आप लिखते रहोगे, लिखने के पांच सात मिनट के बाद पता चलेगा अबे ये तो बहुत ही रूखा रूखा सा चल रहा है। अभी रूखा रूखा से काहे चल रहा है देखोगे तो ओले ये तो निब टूटा हुआ है, ऐसा हुआ है मेरे साथ तो हुआ है भैया। तो इसलिए इस बात का ध्यान रखिएगा कि ये पेन अगर आप गिराने वाले बच्चे हैं ज्यादा तो कृपया करके इसको मत रखिएगा, या रखे हैं तो इसका बैकअप जरूर रखिएगा, ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्लियर है। अब पॉइंट फाइव एम एम का होता है, कंफर्टेबल ग्रिप है वगैरह वगैरह जो भी है, ठीक है। हाँ बेटा आयुष कर लो, करो मजाक बेटा, करो मजाक, तुम मिलो तुम हमको किसी दिन। अब फ्लेयर राइटोमीटर तो बता दिया, do not drop this pen, बड़ा इंपॉर्टेंट है।
ये हॉसर एक्सो, एक्चुअली मेरे टाइम पे ये पेन नहीं था, सच बता रहे हैं। आज हम जब देखें, एक तो बच्चा लोग भी बहुत सारा बोल रहा है, अभी यहाँ पे भी बहुत सारा बच्चा बोल रहा है हॉसर एक्सो, तो ये पेन अच्छा है, अनडाउटेडली अच्छा है। मैंने भी थोड़ा बहुत रिसर्च उसर्च किया तो इसके रिव्यूज बहुत अच्छे हैं, लोग बोलते हैं स्मूथ पेन है, ठीक है। पॉइंट सिक्स एम एम का ग्रिप है, कंफर्टेबल है और राइटिंग एक्सपीरियंस अच्छा है। थोड़ा रिसर्च एंड डेवलपमेंट किया, पता नहीं मेरे को तो आज तक समझ ही नहीं आया पेन में क्या रिसर्च करते हैं जी, लेकिन खैर कुछ भी करते होंगे, कुछ ना कुछ तो कर ही रहे हैं, बट हाँ ये अच्छा है, ठीक है। अच्छा, कुछ बच्चे यहाँ पे बोल रहे हैं ट्राईमैक्स पेन अच्छा है। अब ट्राई देखो, ट्राईमैक्स वो जेल वाला है, तो अगेन सजेस्टेड नहीं है बोर्ड्स के लिए, मत यूज़ कीजिएगा, क्योंकि जेल समझ ही रहे हो ना, मेरे मैडम की जैसा अगर कॉपी एक बार भी पानी में गया, वो बोल देंगे बच्चा ही पानी गिरा के दिया है कॉपी पे, हम क्या करें, तो वो दिक्कत है। हॉसर अच्छा पेन है, ठीक है। सेलो ग्रिपर, ये भी बेहतरीन पेन है यार, मतलब मेरे मेरे टाइम पे भी ये सब बहुत पुराने पुराने पेन है, बड़ा बेहतरीन पेन है, ठीक है। आंख बंद करके ले सकते हो, इनफैक्ट पतला भी है, लीन एंड क्लीन है, बहुत ही स्मूथ चलता है। बस एक दिक्कत है, इससे जब तक कम से कम 20 पन्ना नहीं लिख लोगे तब तक यार इसका ना जो कलर है वो बड़ा लाइट रहता है, वो आ, मतलब वो होता ही नहीं है, मतलब डार्क होता ही नहीं है। और 20 पन्ना कम से कम 20 पेजेस लिखने होंगे, उसके बाद इसका नॉर्मल इंक कलर आता है और उसके बाद ये स्मूथ होता है, उसके पहले ये स्मूथ भी नहीं रहता है। हाँ ध्यान रखिएगा, अगर सेलो ग्रिपर और Cello Butterflow में चुनना है तो I would always suggest go for Butterflow. ये थोड़ा सा फिर भी थोड़ा उसके कंपैरिजन में कम स्मूथ है, बट ये पतला है, बटरफ्लो से ज्यादा पतला है, ग्रिप इसका ज्यादा बढ़िया है, ठीक है। समझ गए, समझ गए। मोस्ट इंपॉर्टेंट सेशन में नालायकों बहुत मारूंगा, सही बता रहा हूं। देखो ये मैं भी बनाने के बिल्कुल मूड में था, नहीं था, लेकिन बच्चों का डिमांड था इसलिए बनाना पड़ा। खैर एनीवेज, तो मोटी मोटी बात यह है, और इसका ध्यान रखना पॉइंट फाइव एम एम का ग्रिप है, बटरफ्लो का पॉइंट सेवन का था, ठीक है। और ये काफी आसान, मतलब हल्का है, बहुत ही प्यारा सा पेन है ये, ये तो बड़ा बढ़िया सा पेन, मतलब मेरे को भी पर्सनल फेवरेट लगा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यार वीडियो लाइक कर दो भाई, तुम लोग सारे लोग वीडियो लाइक करो। मैथ्स पढ़ाने के अलावा <laughs> नालायक सब, नालायक सब, बहुत मार खाओगे बेटा, बहुत मार खाओगे। कोई कमेंट नहीं लिखेगा, चैट ऑफ करवाइए, लाइव चैट ऑफ करवाइए तुरंत नालायक सबके लिए। ये नालायक सब कुछ भी लिख रहे हैं चैट में। हाँ मैं क्या बोल रहा था, वीडियो लाइक करो। चलो आगे बढ़ते हैं, लेट्स मूव ऑन। और आ, ये वाला पेन अभी मतलब ये मतलब मेरे टाइम पे नहीं था, बट हाँ एकदम रिसेंट भी नहीं आया, बट अच्छा पेन है, काफी सारे बच्चों से फीडबैक मिला। इनफैक्ट रवि सर यही वाला यूज कर रहे हैं। तो क्लासमेट बी फर्स्ट काफी अच्छा पेन है, इन्होंने बताया भी, हमको लगता है ये यूज कर रहे हैं इसलिए पैसा वैसा भी लिए होंगे क्लासमेट वालों से प्रमोट करवाने के लिए, बट हाँ ठीक है, जो भी है अच्छा है। तो कंट्रोल्ड इंक फ्लो, स्मूथ वगैरह वगैरह, ग्रिप वगैरह अच्छा है, तो ये भी पेन अच्छा है, ठीक है, क्लियर है। अब अब जीरो टू हीरो पेंसिल, <laughs> क्या करूं मैं इन नालायकों का, क्या करूं मैं इनको उठा उठा के मारूं, ये क्या करूं यार, कोई तरीका निकालो यार रवि सर की ऐसे डिजिटली शूट कैसे करते हैं, बच्चों तक सीधा गोली जानी चाहिए, इनके इन, इनके भेजे तक गोली जानी चाहिए, ये सब ये सब <laughs> क्या कर रहे हो बेटा तुम लोग, ये नालायक सब। चलो एनीवेज ये समझ में आ गया, अब आगे बढ़ते हैं, यहां तक हो गया मामला। अब बात करते हैं क्या वाइटनर अलाउड है बोर्ड एग्जामिनेशन में, तो इसके लिए स्ट्रिक्टली मैं बोलता हूं नो, स्ट्रिक्टली नो है। गलती से भी वाइटनर मत इस्तेमाल कीजिएगा, वाइटनर इस्तेमाल करके फिर कुछ लिख दिया वो पूरा ही काट देंगे, तो वाइटनर नहीं अलाउड है बोर्ड एग्जामिनेशन में, सिर्फ पेन से इस्तेमाल कीजिएगा। कुछ गलत हो गया काट दीजिए, नीचे लिख दीजिए, बट डोंट यूज वाइटनर। अब बात करते हैं क्या जेल पेन अलाउड है बोर्ड में, तो देखो अलाउड में ना कोई इशू नहीं है, आप यूज कर सकते हैं, आपको ब्लू बस होना चाहिए, जेल पेन अलाउड है, बट सजेस्टेड नहीं होता है। क्यों? क्योंकि भैया सिंपल सी बात है, मैंने आपको जो स्मज वाला इशू बताया। लेकिन एक चीज अच्छा कर सकते हो तुम जेल पेन से, क्या? जैसे मैंने तुमको बताया था कि भैया जब आंसर आंसर लिखते हो ना तो बहुत सारे जगह होता है कुछ हाईलाइट करना है कि भैया ये इंपॉर्टेंट है, तो ये इंपॉर्टेंट के लिए ऐसे अंडरलाइन करना होगा, या कुछ फॉर्मूला आया उसको डब्बे में डालना होगा। तो अब इस चीज को ना तुम नॉर्मल पेन से करोगे ना, नॉर्मल डब्बा बना दिया या कुछ ऐसा कर दिया, तो उतना बढ़िया फील नहीं आएगा। पहला तो जेल का कलर अपने आप ही अलग होता है, और दूसरा अगर तुम थोड़ा पैसा वैसा लगा के जेल पेन खरीदे हो, क्यों जी कौन कौन सा अच्छा जेल पेन होता है, ये बोल रहे थे ना ये लोग ट्राईमैक्स और पता नहीं क्या क्या, तो वो सब अगर अच्छा पेन खरीदते हो या रॉयल ब्लू इंक वाला पेन खरीदते हो तो उसका कलर ब्लू में ही थोड़ा अलग होता है, तो अलग से हाईलाइट हो जाता है कि अरे हाँ ये डब्बा बनाया है, तो there you can use gel pen, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट सेशन, नालायक बहुत इंपॉर्टेंट है, सच बता रहे हैं। अब रेनॉल्ड्स का ट्राईमैक्स, जो सारे लोग बोल रहे थे रेनॉल्ड्स ट्राईमैक्स अच्छा पेन है, अनडाउटेडली अच्छा पेन है, कलर भी इसका थोड़ा सा अलग मिल जाता है और ब्लू में आप इसको यूज कर सकते हैं डब्बे भी बनाने के लिए। यूनिबॉल का एक आई माइक्रो, ये मैं भी काफी यूज करता था, लेकिन ये फैलता बहुत है, बस इसका ध्यान रखना। वैसे सारे के सारे जेल फैलते हैं तो उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, बड़ा अच्छा पेन है। मूविंग फॉरवर्ड पायलट, ये तो भैया आज का जमाने का नहीं है, मतलब मेरे दादाजी भी इसी से लिखते थे, सच बता रहे हैं, मतलब स्कूल में नहीं, अब स्कूल में वो क्या करते थे वो तो हमको नहीं पता, बट मेरे दादाजी भी मैंने उनको इस्तेमाल करते हुए देखा, ये उस जमाने का पेन है। तो Pilot is a very very old pen, तो Pilot tech point, high tech point, जो भी अब नाम तो चेंज कर रहे हैं जैसा भी, बट पायलट का पेन अच्छा होता है, ठीक है। And moving forward Pentel energy gel pen, Pentel <clears throat> अभी इधर रीस मतलब मेरे टाइम पे नहीं था, बट हाँ ये अच्छा क्यों है, इसका निब मोटा है, निब मोटा है तो ये बाकी जेल पेन्स की तरह मतलब एकदम गड़ा देने वाला ऐसा फील नहीं कराता है। तो Pentel is comparatively much better pen compare to other gel pens, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, और आखिरी में पायलट का टेक पॉइंट वी फाइव, ये बड़ा अच्छा पेन है, मतलब ये मेरा पर्सनल फेवरेट भी है, बट इसमें एक ही बात ध्यान रखनी है, इसका सबसे बुरा जो ड्रॉबैक है वो ये कि इसमें ना जैसे जनरली बच्चे तो क्या स्कूल बैग में या पेंसिल पाउच में अपना पेन लेके जाते हैं, तो जब इसको ज़्यादा हिला दोगे ना तो इसका जो इंक है वो पीछे चला जाता है, मतलब इनके अंदर कुछ तो एयर वैक्यूम वैक्यूम ले लेता है और इंक पीछे चला जाता है, एंड then पेन बिकम्स बर्बाद, फिर पेन का कोई काम ही नहीं है।
तो जब पेन का फिर कोई काम नहीं है तो फिर ये पेन खराब हो जाता है एंड then आपका 25, 30, 50 रुपए जितने का भी है ये पेन बर्बाद। तो इस पेन में इस बात का ध्यान रखिएगा कि अगर आप बहुत ज़्यादा ऐसा दौड़ भाग नहीं करते हैं तभी यूज़ कीजिएगा, नहीं तो ये पेन खराब हो जाएगा। मेरा बहुत सारा खराब हुआ है, ठीक है। चलिए समझ गए। अब <clears throat> ब्लैक पेन, अच्छा आपको फिर से बता दें, ब्लैक पेन स्ट्रिक्टली नो है, कोई भी अलग अदर कलर का पेन स्ट्रिक्टली नो है। No other colour except blue, no other colour, no colour, कोई भी दूसरा कलर का पेन अलाउड नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है, मत यूज कीजिएगा। और, और क्या पूछ रहे हो? बटरफ्लो, बटरफ्लो सबसे अच्छा है, मॉन्ट ब्लैक यूज कर सकते हो, बटरफ्लो तो सबसे अच्छा पेन मैं बताया ही ना। ब्रांड एम्बेसडर हो क्या? नहीं बेटा, पैसा मिला नहीं है, शायद इस वीडियो को देखने के बाद वो सारे कंपनी आके पैसा दे दें थोड़ा सा। पार्कर अच्छा पेन है बट बहुत भारी पेन है। देखो अच्छा एक बात और ध्यान दीजिएगा, ये अच्छा सवाल पूछा बच्चों ने। कुछ बच्चे बड़े जोश में होते हैं, बड़े बड़े जोशीले होते हैं और इत्तफाकन पैसे वाले भी होते हैं। तुम में से कौन कौन पैसा वाला है? तो जो पैसे वाले होते हैं ना, वो सोचते हैं सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम है मेरी जिंदगी का, हम सबसे अच्छा पेन लेके जाएंगे। तो वो सबसे अच्छा पेन कौन सा लेके जाते हैं? अब सबसे अच्छे पेन मतलब कम से कम चार पांच सौ रुपए का पेन होना चाहिए। तो उसमें सबसे पहला नाम तो आ जाता है पार्कर, फिर पार्कर के बाद आता है कैल्विन क्लेन, कैल्विन क्लेन, फिर उसके बाद ऐसे ही ऐसे बड़े सारे ब्रांड्स आते हैं और भाई लाई भाई साहब वो लोग ये पेन लेके जाते हैं। बट चूंकि क्या है ना, पैसा आ जाने से बुद्धि आ जाती है, ऐसा नहीं होता है। इनफैक्ट ऐसा बहुत रेयर होता है। तो पैसा तो ले आए हो बेटा, बुद्धिया भी लाओगे ना तब ना काम बनेगा। पार्कर पेन, कैल्विन क्लेन, ये जो सारे महंगे पेन होते हैं ना, इनका नाम क्या होता है? कभी इनके इनके डब्बे पे पढ़िएगा, इन सारे पेन्स का नाम होता है सिग्नेचर पेन। देखिएगा लिखा रहता है डब्बे पे सिग्नेचर पेन। क्यों लिखा रहता है सिग्नेचर पेन? देखो फैक्ट की बात बताता हूं। कभी एक ऑफिस का चपरासी या मुनीम पांच सौ रुपए का कलम लेगा? नहीं ना। जो बच्चा आठवीं दसवीं में पढ़ता है उसको माता पिता जनरली पांच सौ रुपए का पेन दिलाते हैं कि हाँ बेटा जाओ पांच सौ के पेन से लिखना, मैथमेटिक्स सॉल्व करना। नहीं। तो सिग्नेचर पेन एक्चुअली में ये जो पांच सौ रुपए का पेन तो वही ले सकता है ना जो बड़ा आदमी होगा, ऑफिसर होगा। And that is why they use these pens, और इसीलिए इसका नाम है सिग्नेचर पेन। तो सिग्नेचर पेन का मतलब क्या होता है? These pens are primarily used for doing signature and writing minimalist. कम से कम लिखने के लिए इस्तेमाल किए जाना वाला पेन जो स्टेटस सिंबल हो, वो सारे पेन होते हैं ये सब। अब आप पहुंच गए बोर्ड एग्जामिनेशन चालीस पन्ना लिखने के लिए, बेटा इतना एक तो भारी होता है, राइटिंग में ना ये एक्चुअली सिग्नेचर के लिए बनाए जाते हैं, तो these are not very pro towards writing very long pages. तो कृपया करके ये सब काम मत कीजिएगा कि तीन सौ का पेन ले लिए, पांच सौ का पेन ले लिए, ये कर लिए, वो कर लिए, ये सब मत कीजिएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। पता चला सर कॉन्ग्रेचुलेशन फॉर सपोर्ट। <laughs> अच्छा बेटा, हाँ तो पता चला गड़बड़ हो जाएगा। अच्छा आगे बढ़ते हैं, लेकिन सबसे पहले वीडियो लाइक करो, नहीं तो इसके आगे बढ़ेंगे नहीं। जल्दी जल्दी सारे लोग फाउंटेन पेन, आहा अरे क्या सवाल पूछा है बेटा, तुम्हारे लिए मैं स्पेशली जवाब देता हूं इसका।
हाँ तो सारे लोग वीडियो लाइक कीजिए। और बड़ा अच्छा सवाल आया बेटा, फाउंटेन पेन, मतलब अंग्रेज चले गए लेकिन अंग्रेजी छोड़ गए, दिक्कत वही है बेटा सारी। फाउंटेन पेन, आहा बेहतरीन नमूना ऑफ एक्सीलेंस, ऐसा ऐसा पेन होता है। अबे नालायक, हम तुमको क्या बोल रहे हैं, जेल पेन भी मत यूज करना, हम बोल रहे हैं जेल मत यूज करना, तुम एक कदम और आगे हो। सर तो जेल नहीं यूज करते तो सीधा इंक ही यूज कर देते हैं, स्याही ही गिरा देंगे, ऐसा करते हैं। तो बेटा तुम ऐसा करो ना, ये तो छोड़ दो, राजा लोग पहले क्या करते थे पता है, मोर का पंख से लिखते थे। तो तुम ऐसा करना, मोर का पंख तो मुश्किल होगा मिलना के लिए, कबूतर का पंख लेते जाना, ठीक है। और कबूतर भी ना मिले ना तो किसी का पूंछ काट लेना, ठीक है। और पूंछ काट के ना उसी से लिख देना, अलग ही लेवल का मार्क्स मिलेगा बेटा तुमको, तुमको मिलेगा, मतलब अलग लिख देना यहां रिटर्न बाय घोड़े की पूंछ, सच में अलग मार्क्स मिलेगा, बता रहे हैं। मतलब बताओ फाउंटेन पेन से लिखना चाह रहे हैं क्या बेटा, ऐसा गलती से भी गलती मत करना, सच बता रहे हैं। फाउंटेन पेन समझ रहे हो, मतलब लिखे हो फाउंटेन पेन से, फाउंटेन पेन का छाप पीछे पड़ जाता है, देखे हो कि नहीं? अनटिल अनलेस बहुत मोटा पन्ना नहीं हो तो भाई स्याही से पहले लिखते थे पहले के जमाने पे, और उस वक्त क्या कहते हैं उस पे लिखते थे, क्या बोलते थे उसको, bamboo, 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 sorry bamboo नहीं, <laughs> क्या करें तुम लोग के साथ रहते रहते भाषा की ऐसी तैसी हो गई। तो बैम्बू के उस पे स्ट्रिप पे लिखते थे और वो अच्छा खासा मोटा होता था। और दूसरा पहले के जो राजा महाराजा होते थे ना, वो इतने गरीब भी नहीं होते थे कि उनको इधर लिख लिया तो अब इधर भी लिखना है, वो एक ही साइड लिखते थे, समझ रहे हो। तो पहले का जमाना अलग था भाई, वो फाउंटेन पेन वाला जमाना गया अब। अब, अब कहां तुम फाउंटेन मतलब अंग्रेजों के पीछे दौड़ रहे हो, हैं? ये सब नहीं सही है, मत कीजिएगा ये सब काम। और कुछ है तो ये टोटेम, टोटेम क्या कर रहा है बच्चा, पेन, पेन का नाम है क्या? पेंसिल, पेंसिल से नहीं अलाउड है लिखना, बता देते हैं आपको पहले, पेंसिल मत इस्तेमाल कर लीजिएगा, पेंसिल अलाउड नहीं है, ठीक है। वाटर प्रूफ, अच्छा वाटर प्रूफ इंक लेकर आए हो बेटा। अभी अभी मैं, मैं भी रिसेंट, मतलब मैं और, और रवीश सर बात कर रहे थे, अभी मैं और रवीश सर भी एक लेटेस्ट इन्वेंशन किए हैं वाटर प्रूफ वाटर का, एक ऐसा पानी जो वाटर प्रूफ है। तो अभी भी तुमको कुछ दिन में बताएंगे। तो वैसे ही उसी के बाद ना, मतलब उसी के ठीक बाद ये भी इन्वेंशन हुआ था वाटर प्रूफ इंक, मतलब इंक पे पानी जाएगा ही नहीं। कुछ भी बोलते हो ना तुम लोग, हैं, कुछ भी बोलते हो, वाटर प्रूफ इंक। अबे पानी डाल के देखना, ऐसा करना ना, लिखना इससे और उसके बाद उसमें पानी मार के देखना, देखना कि क्या वो ऐसे बौड़ा जाता है ऐसे टाइप से या ऐसे करके खुश रहता है, देखना जरा, देखना तुम, हैं, मतलब ऐसे सवाल। अच्छा और क्या है सवाल? हौसर, हाँ हौसर भी अच्छा है। ब्लू स्केच पेन, आ, आप लोगों को, सारे लोगों को बता दें, एग्जामिनेशंस में आप ब्लू स्केच पेन लेके जाइए, क्रेयॉन्स लेके जाइए, एशियन पेंट्स भी अलाउड है। अगर कोई बच्चे को ऐसा महसूस हो रहा हो कि पेन से काम बन नहीं रहा सर, बहुत अच्छा इंप्रेशन नहीं आ रहा, ये टीचर अच्छा नहीं मानेगा, तो आप सारे लोग एशियन पेंट्स का, एशियन पेंट्स का एक आता है अल्टीमेट ट्रैक्टर इमल्शन, तो आप ट्रैक्टर इमल्शन लेके जा सकते हैं, वो अलाउड है। CBSE ने बोला है एशियन पेंट्स हम अलाउ कर रहे हैं, उनका पैचअप है उनके साथ। तो आप ट्रैक्टर इमल्शन लेकर जाइएगा, एक पॉइंट फाइव एम एम का ब्रश आता है इतना मोटा, उसी से सारा आंसर लिखिएगा। और CBSE वालों ने बोला है हर पे पांच नंबर एक्स्ट्रा देंगे अगर एशियन पेंट से लिखा तो। डोंट वरी बेटा, बिल्कुल बिल्कुल लेके जाइए, sketch pen, crayons, tractor emulsion सब लेकर जाइए। और बताइए, और क्या जानना है आपको, और पूछिए। आपके स्टैंड <laughs> वैसे तुम्हारे सवाल ऐसे मैं क्या जवाब दूं। बस बच्चा पूछ रहा है स्केच पेन लेके जाए, हम यहाँ चीख चीख के बोल रहे हैं कि बेटा दूसरा कलर भी अलाउड नहीं है, फाउंटेन पेन लिख सकते हो लेकिन नहीं सजेस्टेड है। हम बोल रहे हैं तुमको पेंसिल अलाउड नहीं है, बच्चा पूछ sketch pen allowed, sketch pen, sketch pen, तेरी तो
डायग्राम के लिए पेंसिल
डायग्राम। अच्छा हाँ बता देते हैं, डायग्राम के लिए पेंसिल्स अलाउड है, बट कोशिश कीजिएगा, पेंसिल्स अलाउड है, नो इश्यूज है डायग्राम में आप पेंसिल, बट डायग्राम में भी दूसरे कलर अलाउड नहीं है। Let me let me remind you, diagram में भी दूसरे कलर अलाउड नहीं है, मत कीजिएगा ऐसा काम, ठीक है। हम्म विमल, हाँ बेटा विमल तो एकदम ही अलाउड है। एग्जाम में क्या है ना, CBSE वाले भी समझ चुके हैं, बच्चा एग्जाम देते देते सोने लगता है, तो विमल अलाउड है। और विमल खाने का ये भी अलाउड है, वहां पे मतलब मस्त बढ़िया एकदम वो रंगोली बन जाएगी ना, सब अलाउड है। और पूछिए और क्या चाहिए आपको। मतलब इनके इनके जिज्ञासा देख के ना मजा ही आ जा रहा है मेरे को, मेरे को मन ही नहीं कर रहा सेशन रोकने का। मेरे को लग रहा है इनके जिज्ञासा भरे मस्तिष्क में कुछ ज्ञान की वर्षा करा दूं। सेलो एक्वा जेल, हाँ बेटा सेलो ओशियन जेल भी अलाउड है, सेलो एक्वा जेल भी, और सेलो रिवर जेल भी अलाउड है। आ, अच्छा हाँ, अभी अभी एक लेटेस्ट रिलीज हुआ है सेलो पॉन्ड जेल, तो सेलो पॉन्ड जेल भी अलाउड है, ठीक है। और बताइए, बटरफ्लो, हाँ बिल्कुल बटरफ्लो है। ट्राइमैक्स कैसा है? ट्राइमैक्स अच्छा है, उसमें तीन तीन बार मैक्सिमम मिलता है। ट्राइमैक्स नाम ही ऐसा है, बिल्कुल अच्छा है बेटा। अच्छा और पूछिए, use throw use and throw pen कैसा रहेगा? बहुत अच्छा रहेगा, सबसे सस्ता वही रहता है, सबसे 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 सस्ता सबसे बढ़िया। डेजर्ट ईगल, हाँ हाँ बिल्कुल। और कुछ? अल खबीली, अल खबीली भी बहुत बढ़िया पेन है। इंसफस्ताही, ये भी एक पेन का ब्रांड है। संकलम वंजारा, ये भी एक बहुत ही बढ़िया सा पेन का ब्रांड है, वो भी बहुत मस्त है। और कुछ दो, दो चार ब्रांड हमको भी पता है ऐसा पेन के। स्केल अलाउड है, एटम बम भी अलाउड है, वहां लेके जाना, टीचर परेशान करे मार देना वहीं बम। स्केल अलाउड, अभी अलाउड है मेरे भाई, अलाउड है भाई। चारकोल, हाँ हाँ बेटा चारकोल भी अलाउड है। तुम कहो तो हम पेट्रोल डीजल भी अलाउ करवा देंगे, बात कर सकते हैं हम CBSE से, अलाउड है, वो भी अलाउड हो जाएगा। और पूछो, पांच रुपए वाला रेनॉल्ड्स अलाउड है बेटा, वो प्राइस टैग हटा के ले जाना जरूरी है, नहीं तो प्राइस टैग अगर दिख गया ना टीचर्स को तो वहां छीन भी लेते हैं, ऐसा सुने हैं, न्यूज में आया था। तो पांच रुपए में मत, प्राइस टैग मत लगा के ले जाइएगा। पांच रुपए के नीचे वाले प्लेन पेन को वो छीनते नहीं, पांच रुपए वाला या उससे ऊपर वाला छीन लेते हैं।
ए के फोर्टी सेवन, बिल्कुल बेटा, इसी का तो बस इंतजार ही था। ले जाओ सब गोला बारूद सब ले जाओ, दो चार को टपका ही क्या आना, एग्जाम ना निकले ना निकले एक आध दो आदमी जरूर निकल जाए। और, और कुछ जानना है आपको? सर फोन अलाउड है, बिल्कुल फोन भी अलाउड है, फोन में वो चिटिया कलाइया भी अलाउड है, चिटिया कलाइया आप बजा के एग्जाम दे सकते हैं। इस बार सब अलाउ कर दिया है CBSE, ठीक है। पार कर, बिल्कुल पार कर देना, जिसका जो मिले वो सब पार कर देना, ठीक है। और बताइए। कॉन्ग्रेचुलेशंस फॉर स्पॉन्सर्स, हाँ बिल्कुल, एक्चुअली हमने सेलो वाले ने हमें 500 करोड़ रुपए दिए थे उनका ये वाला पेन प्रमोट करने के लिए, और अभी बात चल रही है रवि सर की क्लासमेट वालों से, 250 करोड़ का हमने बोला है उनसे कि 250 करोड़ चाहिए हमको कम से कम, तो अभी मान नहीं रहे, 200 करोड़ में बोले हैं, ठीक है। अ, और अच्छा, और क्या चाहिए? मचाते हैं, हाँ बिल्कुल मचा दो बेटा। सर हर्ष एक्सपेंसिव रॉयल, क्या वाटरमैन, हाँ वाटरमैन और वाटर वुमेन उनका लेकिन जोड़ी अलाउड है, अल-, अकेले फिर वाटरमैन को अलाउ नहीं कर रहे हैं, वाटर वुमेन के साथ लेके जाइएगा। ट्रांसपेरेंट किट कंपलसरी है क्या? यार इनके डाउट्स इधर ही लेते हैं, आओ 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 बेटा, तुम लोग को भी दिखाते हैं ये जो नमूने हमारे बेहतरीन नमूने जो हमारे सवाल पूछ रहे हैं ना, तुमको भी हम दिखाते हैं इन लोगों को। आ जाओ आ जाओ, इनके प्यारे प्यारे सवाल हम तुमको भी दिखाएंगे। आ जा आ जा आ जा, मेरे नन्हे मुन्नो आ जाओ, देखो प्यारे प्यारे सवाल है, आ हा हा मजा ही आ जा रहा है। इन, इन मासूम बच्चों के सवाल ले, लेने में अलग ही मजा आ जाए। गर्लफ्रेंड अलाउड है? हाँ बिल्कुल, अरे कैसी बात करते हो, गर्लफ्रेंड कैसे नहीं अलाउड? वैसलीन, बिल्कुल वैसलीन एक्चुअली CBSE ने बोला है क्या, सारे टीचर्स को वैसलीन दिया है कि अगर कोई बच्चा बदमाशी करे तो हाथ में वैसलीन लगा के चटाक से दीजिएगा, आवाज अच्छा करता है, तो वैसलीन वैसे अलाउड। क्वार्टर रॉयल स्टैग, अरे पूरा खंबा, कोई दिक्कत नहीं। पान बहार, पान बहार पान मसाला दोनों अलाउड है एक ही साथ। नोट्स बना लूं क्या? बना लो बेटा। फिजिक्स एंड केमिस्ट्री कब से? फिजिक्स एंड केमिस्ट्री परसों से। सर यूवी पेन अलाउड है? हाँ हाँ बेटा, यूवी, एसयूवी, सेडान सब कुछ अलाउड है। इवन क्या कहते हैं हैचबैक भी अलाउड किया है इस बार, तो आप हैचबैक लेके अंदर तक घुस सकते हो, ठीक है। सर बायोलॉजी स्टूडेंट जेई दे सकता है? अरे निकाल भी सकता है, देने की क्या बात करते हो। आ, और, और पूछो भैया। आ, कपड़े अलाउड है? नहीं बेटा, बिना कपड़ों के जाने का इस बार बोला है, इस बार कोई कपड़ा ही नहीं अलाउ किया है, कपड़े में बच्चा चोरी कर लेता है, इसलिए बिना कपड़ा के बोला है। कोई जरूरी है क्या कि पेन ट्रांसपेरेंट होना चाहिए? नहीं, हम समझ नहीं पा रहे हैं कि जेन्युइन डाउट पूछा है कि मस्ती कर रहा है, लेकिन चलो हम तुम्हारे डाउट को जेन्युइन लेके चलते हैं।
क्योंकि पर्ची
हाँ हाँ, हम तुम्हारे डाउट को जेन्युइन लेके चल रहे हैं, ऐसा कुछ जरूरी नहीं है। अब मतलब कहाँ से ट्रांसपेरेंट पेन लेकर आओगे, ऐसा कुछ जरूरी नहीं है, ठीक है। का, सर हम तो 1 लाख का अमाउंट ब्लैंक ले लिए हैं, अब क्या करूं प्लीज? कोई बात नहीं बेटा, खा जाओ उसको, समोसा खाना उसका। एडमिट कार्ड अलाउड है? हाँ अलाउड है, अगर उस पर शाहरुख खान का पिक्चर बना के ले जाओगे तभी। रोलर बॉल पेन्स अलाउड है क्या? हाँ। वाटर कलर अलाउड है, सब अलाउड है बेटा। अरे अच्छा एक और, अ, रवि सर एक और सेशन बना दीजिए कि, अ, everything is allowed in CBSE, nothing is disallowed. बेटा सब अलाउड है, अभी हम सेशन बनवा देंगे, चिंता नहीं करो। और पूछो, और पूछो हमसे।
एडमिट कार्ड को अलॉट में लैमिनेट कराना है? नहीं बेटा, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, ऐसे ही ले जाओ, आपको ले जा सकते हैं। ऐसा करो ना कि हमको दहेज में ले लो तुम, ठीक है, ले चलो हमको। सर आंसर शीट देंगे या घर से ले जाना? <laughs> बेटा वो एक्चुअली अगर बजट का गरीब जगह रह रहे हो, गांव में अगर एग्जामिनेशन सेंटर पड़ा है तो लेके जाना, ठीक है। तो क्योंकि कई बार होता है कि उनके पास शीट नहीं बचता तो अखबार दे देते हैं लिखने के लिए, ठीक है। और बताओ। आ, सर लिखेगा कैसे हम, कुछ मना है तो, कुछ माना, सब कुछ मना है तो। अच्छा बेटा लिख लोगे। कई लोग वहाँ एग्जामिनेशन हॉल में पहुँचने के बाद ना, कई लोग जो पेन लेके नहीं जाते हैं उन लोग को स्याही देते हैं, बोलते हैं उंगली डाल डाल के लिखो, तो उंगली डाल डाल के लिख सकते हो, चिंता नहीं करो। अरे यार बंद करो भाई, इन लोग का खत्म नहीं होगा। चलो खैर एनीवेज, तो सारे बच्चों मज़ा काफ़ी आया होगा, स्ट्रेस बस्टर हो गया आपके लिए, हमारे लिए भी स्ट्रेस बस्टर था। तो सारे लोग वीडियो जल्दी से लाइक, अरे नालायक सब, अरे नालायक सब, what is this, what is this, बाकी सारे क्या भगाने, क्या बोलूँ मैं, लाइव सेशन पे बोल नहीं पा रहा हूँ। नालायक सब इधर इधर, 747, ओके, 747, 793, क्या बात है, बोलने का फायदा हो रहा है। 793, नेक्स्ट 812, क्या बात है, यो मैन यो, 1100 तक पहुंचना है। 840, ओ भाई साहब बहुत बढ़िया। तो can we have 1K likes before we, uh, before I end the session? 873, गजब मचा दिया। 873, 880, क्या बात है, शानदार शानदार, इधर वाले उधर ट्रांसफर हो रहे हैं। 893, क्या बात, ये 13 तरह के मल्टीपल में जा रहा है क्या, ऐसा लग रहा है हमको भी। 893, 913, गजब, ये 3 वाला नंबर रह रहा है। Come on people, come on yo, 928, 15 और एडिशन हुआ है। यो 920, 942, क्या बात है, क्या बात है। तो बस 1 के होने ही वाला है। 942 एंड 946, कम ऑन कम ऑन कम ऑन, नालायक सब, व्हाट इज दिस, 46 से 41, 47, ओके, अभी इसके आगे कर लेना, ठीक है। चलो भाई, तो लेडीज एंड जेंटलमैन 949 हो गया, खैर बाकी 1 के तुम कर लो। I guess that was all for this session. तो आप सारे लोग, कुछ और बच गया है तो मैं आपको हमेशा कहता हूं इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में चले जाइए। जैसे देखिए ये वेदांतु मैथ चैनल है, मैं आपको दिखा देता हूँ, वेदांतु मैथ पे लाइव पे चले जाओ तो मैं हर मतलब सेशन ले रहा हूँ बच्चों के डिमांड पे। जैसे बिटसैट के बारे में अभी बताया, बहुत सारे बच्चे आए थे। मूविंग फॉरवर्ड बच्चों के लिए अभी 80 बाई 80, अच्छा इंग्लिश गारंटीड, ये अच्छा इंग्लिश वाला है भाई, इंग्लिश के लिए तुम लोग क्यों इतना कमेंट कर रहे हो भाई? हो गया ना एक एक सेशन, कितना सेशन लिवाओगे हमसे अंग्रेजी पे, हैं? तो अभी ये सेशन चल रहा है, ये वाला सेशन तुम्हारे डिमांड पे आया था इंग्लिश वाला, तो इंग्लिश वाला सेशन, और इसी सेशन में बहुत सारे बच्चे बोले थे सर अंग्रेजी अंग्रेजी, तो वो भी लाना पड़ा, बट ठीक है अब अंग्रेजी हो गया, खत्म करो। वीआईटी के लिए सेशन आ रहा है कल, तो आप लोगों के लिए ना काम के सेशन, आईएसआई का डेट रिलीज हुआ है, इसका सेशन बनाया था।
तो ऐसे सेशन जो आपको जरूरत है, जो आप डिमांड कर रहे हो, वो सारे सेशंस मैं लेकर आ रहा हूं। तो इसलिए मैं बोल रहा हूं सीवीटी वगैरह पर सेशन आया, आप चैनल को सब्सक्राइब रखना ताकि सारा ऐसा वीडियो आप तक टाइम पर पहुंचे, इंपॉर्टेंट, जल्दी से जल्दी। और जो भी जरूरत है वो नीचे कमेंट बॉक्स में बेझिझक होकर लिख दो, ठीक है। So that was all for this session. I hope you loved and enjoyed the session as much as I did. So चलो, see you all in the next session. कल के लिए बहुत सारे सेशंस हैं, देखो दिखा दे रहे हैं कौन कौन से सेशंस हैं, तो आइएगा जरूर। ये तो Fastest Pen वाला है, कल सीक्वेंस सीरीज का है एक, और वीआईटी का है, और वीआईटी के साथ साथ लगता है वो भी सेशन लगा ही दिया, eighty by eighty in English. तो इंग्लिश पे लगता है तुम लोग एक और सेशन लेवा के ही मानोगे, तो कल एक और सेशन कल या परसों होगा इंग्लिश पे, और वीआईटी पे एक सेशन है, वीआईटी का भी अच्छा सेशन है, देखने आइएगा, ठीक है। तो चलो, see you all in the next session people, till then take care, bye bye, good night, bye.